औरत सब मर्दों को पाक दामन चाहिए, खुद चाहे सौ जगह मुंह क्यों ना मारा हो। जो औरत हर वक्त लड़ती रहती है तो समझ जाओ ऐसी औरत के दिल में एक ही मर्द बसता है। जो औरत हर वक्त उदास रहती है तो समझ जाओ ऐसी औरत एहसास कमतरी का शिकार है। आज़ाद ख्याल औरत चाहे जिस उम्र की भी हो, मर्द के हवास पर छाई रहती है। जब किसी ताकतवर को उसके जुर्म की सज़ा नहीं दी जाती तो वो सज़ा पूरे समाज में तकसीम हो जाती है। जब तुम्हारी मुश्किलात हद से ज़्यादा बढ़ने लगे तो समझ लो कि अल्लाह तुम्हें कोई बुलंद मकाम देने वाला है। जिस तरह शैतान वसवसा डालता है, इसी तरह शैतान सिफत आदमी भी वसवसा डालता है। दोनों के शर से अल्लाह ताला की पनाह मांगनी चाहिए। ज़िंदगी के हर शोबे में गुर्बत एक बेहतरीन उस्ताद है। औरत को पाने के लिए उसकी कमज़ोरी को समझो। जवान औरत आराम चाहती है, कम उम्र औरत मोहब्बत चाहती है और बड़ी उम्र की औरत इज़्ज़त चाहती है। Jis Mard Ya Aurat Ka Naam "M" से शुरू होता है, ऐसे लोग वफादार होते हैं। औरत ये कभी बर्दाश्त नहीं कर सकती कि जिस मर्द से वो मोहब्बत करे उस दिल में कोई दूसरी औरतें आबाद हों। नेकी का काम करते हुए और यतीम की मदद करते हुए धोखा मिले तो समझ जाओ तुम दौलतमंद होने वाले हो। हमेशा सच बोलें, अगर नुकसान हुआ भी तो सिर्फ दुनिया में होगा, आखिरत में अजर ही अजर मिलेगा। औरत की इससे ज़्यादा तौहीन हो ही नहीं सकती कि कोई मर्द उसे बिना निकाह के हाथ लगाए, फिर चाहे वो सच्ची मोहब्बत ही क्यों ना करता हो। मर्ज़ी के खिलाफ किया जाने वाला काम इंसान को खुशी नहीं देता। अगर आपका महबूब आपको खोने से नहीं डरता तो समझ जाओ कि उसने आपसे भी मोहब्बत की ही नहीं। हल पेश किए बगैर मसले के बारे में शिकायत करना रोना कहलाता है। जो औरत हर वक्त हंसती रहती है तो समझ जाओ ऐसी औरत में दुखों का आतिश फिशां उबल रहा है। दुनिया में औरत को सबसे ज़्यादा इज़्ज़त हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है। अपनी दौलत में इजाफे के दो तरीके हैं, अपने वसाइल ज़्यादा करें या अपनी ख्वाहिशात को कम करें।
आप जितनी कम बात करते हैं, आपके लफ्ज़ों को उतनी ही ज़्यादा अहमियत दी जाती है। अगर औरत खूबसूरत होने के साथ साथ शरारती और पागल हो तो उससे मोहब्बत नहीं इश्क हो जाता है। नाकाम लोगों की सोहबत में रहते हुए आप कभी कामयाब नहीं हो सकते। बेहतरीन हमसफ़र की खासियत ये है कि वो नाराज़गी के बावजूद भी आपका ख्याल रखना नहीं छोड़ता। मर्द वफा के मामले में दरख्तों की तरह हैं, कट तो सकता है मगर मनपसंद औरत को धोखा नहीं दे सकता। औरत के पास ये अख्तियार है कि वो पाँच सेकंड में मर्द के मूड का बेड़ा गर्क कर सकती है। मर्द अगर इज़्ज़त करता है तो समझे मोहब्बत करता है। जब साथ देने वाला मुश्किलात पैदा करने लगे तो तन्हाइयाँ ही बेहतर लगती हैं। कोई किसी को भी उसकी खामियों के साथ नहीं अपनाता, चाहे वो मर्द हो या औरत। जिसकी फितरत हमेशा बदलने की हो वो कभी किसी का नहीं हो सकता, चाहे वो वक्त हो या फिर इंसान। जो लोग बहुत ज़्यादा ज़हीन होते हैं उनका फेवरेट कलर ब्लैक होता है। मुस्कुराहट और माजरत रिश्तों को मजबूत करती है। माफ़ कर दिया करें, आपको भी तस्कीन मिलेगी। किस किस को राज़ी करोगे, बस एक रब को राज़ी कर लो, सारे मसले हल हो जाएंगे। जब ज़िंदगी में दुआएं कम हो जाएं तो दवाएं बढ़ जाती हैं। मोहब्बत सब अपनी मर्ज़ी से करते हैं, निकाह की बात करो तो घर वाले नहीं मानेंगे। एक वफादार हलाल औरत हज़ार खूबसूरत नामुहर्रम औरतों से बेहतर है। Jis Mard Ya Aurat Ka Naam A से शुरू होता है, ऐसे लोग सुस्त लेकिन चालाक भी होते हैं। अगर औरत चाहती है कि मर्द उससे बात करने के लिए दिन रात तड़पे तो उसे बहुत कम वक्त दे, खुद को मसरूफ़ कर लें।